पटोधी खांदान में जन्मी सोहा अली खान का जन्म 4 अक्टूबर 1978 को हुआ था इस साल सोहा अपना 41 वा जन्म दिन मनाने वाली है सोहा अली खान मनसूर अली खान की बेटी है जो पटोधी खांदान के नौवे नवाव थे सोहा की माश शर्मिरा टेगो 70-80 के दशक की बड़ी आताकारे रही है तो वहीं उनके भाई सैफ अली खान भी फिर्मों में सक्री हैं तीन भाई बहनों में सोहा सबसे छोटी है सोहा की बड़ी बहन सवा अली खान जूलरी डिजाइनर है वो एक डायमन्ड चेन भी चलाती है सोहा ने दिली के ब्रिटिश स्कूल से अपनी पढ़ाई की इसके बाद वो लंदन में ऑक्सफोर्ड यूनिवरसिटी में पढ़ाई करने चली गए सोहा पढ़ाई में काफी अच्छी थी इसके बाद उन्होंने लंदन स्कूल आफ एकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिकल साइंस से अंतरास्टी संबंधों पर मास्टर डिग्री की पढ़ाई खत्मे करने के बाद सोहा ने बैंक में काम करना शुरू किया उन्होंने फोर्ट फाउंडेशन और सिटी बैंक में काम किया हाला कि सोहा का सिक्का फिल्मों में कुछ खास नहीं चला साल 2004 में बंगाली फिल्म इती श्रीकांता से सोहा लिखान ने फिल्मी पारी शुरू की बॉलिबोर्ट में उन्होंने शाहिद कपूर के साथ दिल मांगे मोर से कदम रखा सोहा को पहच्चान फिल्म में रंग दे बसंदी से मिली साल 2006 में आई इस फिल्म के लिए सोहा को आईफा और जीफा का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रिस का अवार्ड मिला था साल 2015 में सोहा ने अपने बॉर्ट्फेंड कुराल खेमू संग शादी कर ली शादी से पहले कुराल ने सोहा को 9 करोर का फ्लाट गिफ्ट किया था सोहा और कुराल खेमू की एक प्यारी सी बेटी इनाया भी है बेटी की पैदा होने के बाद फिलहाल सोहा फिल्मों से दूर है उन्होंने प्रेग्नेंसी को लेकर एक किताब भी लिखी है